यहां कहानी है मेरे गाव में हैजे से आए बदलाव के बारे में हैजे के सूक्ष्म जिवानू इतने सूक्ष्म के दिखाई भी नदे नदी के माध्यम से फैल रहे अत्यंत छोटे फिर भी अत्यंत हानी कारव अंजाने में ही औरते पानी के माध्यम से हैजा घर ले आई मक्यों ने अपने पैरों से हैजे का प्रसार किया यहां गंदे हाथों से भी फैला हम पानी, भोजन एवं उंगलियों के जरीए हैजे के जिवानू निगल गए अब यह बहुत ही तीवर गती से गटित हुआ सुबह तक मेरे पिता एक्तम अस्वस्थ थे उन्हें दस्थ लगे थे मानों बीतर से बस गंदा पानी सा ही आ रहा था मैं बहुत डर गया मैं सहायता के लिए भागा मैं पहले कभी भी इतना तेज नहीं चला मेरे पिता पर नजर डालते ही नर्स जान गई कि हैजा हुआ है उन्हें बचाने के लिए हमें बहुत तेज रफ्तार से कार्य करना पड़ा उनकी मदद के लिए हमने एक विशेश गोल बनाया सर्वप्रथम हमने पानी को सुरक्षत बनाया हमने इसे कपड़े से छान लिया और फिर एक मिनट तक उबाला तब हमने इस एक लीटर पानी में आधा चम्मच नमक एवं चह चम्मच चीनी मिलाई इसका स्वाद आसुओं जैसा था अधिक नमकीन नहीं मुझे चिन्ता थी कि कहीं मेरे पिता मेरे आँखों के सामने ही न चल बसे परंतु शीग रही उन्होंने कुछ स्वस्थ अनुभव किया नरस ने मुझे बताया कि हर कोई जो हैजे के जिवानों निगल जाता है वह बिमारी फैला सकता है अब मुझे अपने गाव की लोगों को यह प्यान देने की आवशकता थी कि वे अपने आपको हैजे से सुरक्षित कैसे करें मैंने एक लड़की को बताया कि पानी में क्लोरिन की कुछ बूंद मिला कर आधे गंडे तक रखने से वहर इसे सुरक्षित बना सकती है एक आदमी गंडे हातों से लगभग खाने ही लगा था मैंने उसे समझाया कि शौचाले जाने के बाद उसे अपने हाथ सदैवर सुरक्षित पानी से दोने चाहिए केवल साफ हातों से ही वह सुरक्षित बोर्जन खा सकता है मैंने गाव वास्यों को हमारे गाव में गंडगी फैलाते देखा मैंने उन्हें समझाया कि नदी से लगभग 30 मीटर दूरी पर शौचाले खुदवाय हमारे गाव को स्वच बनाये रखने के लिए यहां महत्वपूर्ण था एक मा को मैंने असुरक्षित भोजन बनाते पाया मैंने उसे बताया पहले हमें अपने हाग सुरक्षित पानी से दो लेने चाहिए तभी हमें भोजन को दोना वा छीलना चाहिए भोजन को पका कर वा सदैव गरम ही खाना चाहिए और इसे मक्खियों से बचा कर रखना चाहिए ये बाते सारे गाव में फैलाने की उपरांग मैं अपने पिता को देखने दोड़ा उन्हें पहले से अच्छा देख कर मैं बहुत कुश हुआ हमारा गाव निरोगी बना हम पानी को सुरक्षित बनाते हैं अब हम हमेशा शौचाले का इस्तमाल करते हैं और सुरक्षित पानी से हाथ दोते हैं बोजन मक्खियों से सुरक्षित है दोया, छीला एवं पकाया जाता है और हम हमेशा बोजन पकाने वह खाने से पहले हाथ दोते हैं हमने अपने गाव को हैजे से सुरक्षित कर लिया है इन बातों का प्रसार कीजिए आपका गाव भी सुरक्षित हो सकता है